बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में। ये देखिए जिस प्रकार जो छाता होता है ना, जो हम लोग बारिश में बचते हैं, उसी प्रकार इसका mushroom होता है। देखिए ये छाता का जैसा डिजाइन है, ऊपर देखिए लगा हुआ छाता का जैसे और नीचे ये डंटी।
Hello friends, welcome to my YouTube Ray Vlog Official में आपका स्वागत है। अगर मेरे यूट्यूब ब्लॉग चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियो में सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो आज हम लोग देखिए जंगल की ओर जा रहे हैं mushroom चुनने के लिए, जो कि बहुत सारा mushroom अभी उत्पन्न होकर निकला है डंगाल पे। तो देखिए मेरे साथ मेरा भाई है और आरती है, तो हम लोग जा रहे हैं, रास्ते पे हैं अभी। तो कुछ ही क्षणों के बाद हम लोग पहुंच जाएंगे और दिखाएंगे कि mushroom किस तरह डंगाल में निकला है और हम लोग किस तरह चुनते हैं उसे। तो बने रहे वीडियो पे और देखें।
ये देखिए ये mushroom है और एक लाइन में कितना सारा निकला है और इसे हम अभी तोड़ने वाले हैं। और देखिए आगे भी है और यहाँ भी है। तो सबसे पहले जान लेना है कि इसको किस तरह तोड़ना है। इसको डायरेक्ट यहाँ इस तरह नहीं उठाना है, आपको जैसे अंगुली से इस तरह काटना है। देखिए इस प्रकार का काटना है ताकि जो मिट्टी हो या धूल हो वो ये ना उठे और हम लोग आसान तरीके से इसे धो के हम लोग खा सकें। तो देखिए इस तरह और भी है, तो आधा ऊपर से ही टूंग देना है।
लावा छाती है, जिसे हम लोग हिंदी में लावा छाती कहते हैं। तो देखिए इसे कैसे चुन चुन के रख रहा है ये प्लास्टिक में, और भी बहुत सारा है तो मैं दिखाऊंगा।
यहाँ भी देखिए कितना सारा है। ये छाती है, देखिए ये लावा छाती है, ये कितना सुंदर ये उत्पन्न होके निकला है। और भी है जो कि बहुत घना मात्रा में है। तो देखिए कैसे इतना सुंदर लग रहा है देखने में।
mushroom को देखिए एक हाथों में कैसे उठा रहा है और एक हाथ में प्लास्टिक पकड़ा हुआ है और भर रहा है। और यहाँ भी देखिए एक हाथ में प्लास्टिक पकड़ा है और mushroom को देखिए कैसे मेहनत करके ये चुन रहा है और काफी मेहनत करना पड़ता है।
ये देखिए कितना प्रकार का छाती यहाँ चुन के रखा है। ये वाला छोटा वाला लवा छाती है, ये वाला तिलकरो छाती है और ये वाला डिमो डिमा छाती है। ये सब छाती को ही खाया जाता है। देखिए कितना सारा चुन के रखा है यहाँ। और चुनने के लिए देखिए मेला लगा हुआ है, चारों साइड आदमी चुनने के लिए आया है mushroom. देखिए और भी आगे बच्चा है, देखिए कैसे चुन रहा है। सब अपना अपना प्लास्टिक में भर रहा है और घर ले जाएगा और घर में सब्जी बना के खाएगा, क्योंकि बहुत ही स्वादिष्ट लगता है ये mushroom का सब्जी। देखिए ये बच्ची भी बहुत सारी कुड़ाई है अभी। ये देखिए mushroom को कैसे एक एक करके चुन रहा है। ये इसका डांट समेत नहीं उठाता है। ये देखिए आधा से ही काट लेता है ताकि जो मिट्टी लगा हुआ हो वो नीचे रह जाए और जो mushroom हो वह उसको हम हाथ में टोन लें। तो देखिए किस तरह टोन रहा है। और भी बच्चे हैं देखिए सामने, वो भी चुन रहा है और सामने और भी है यहाँ बच्चे, देखिए वो भी चुन रहा है। और सामने ये और भी बच्चा है, यहाँ भी चुन रहा है और सामने यहाँ भी देखिए चुन रहा है। और मेला लगा हुआ है mushroom को चुनने के लिए। देखिए बहुत दूर दराज से आते हैं चुनने के लिए mushroom को और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है ये mushroom खाने में, जो कि इनके सामने मीट भी और चिकन भी फेल है। एक भैया है देखिए, वो भी काफ़ी मेहनत करके ये mushroom को चुन रहा है। ये देखिए, ये लावा छाती है, जिसे हम लोग हिंदी में लावा छाती कहते हैं। ये बहुत ही मेहनत करके चुनना पड़ता है। ये देखिए कितना घास के बीच ये उगा है और एक एक को टूंग करके ले जाना पड़ता है, जो कि बहुत ही मेहनत है। और इसे घर में ले जाके साफ करके खाता है, जो कि इनके सामने चिकन भी फेल है। तो देखिए कितना सारा उठा है यहाँ, उनको भी चुनने वाला है। एक एक करके देखिए कैसे इनको टूंग रहा है। ये जड़ समेत नहीं उठा रहा है, जड़ समेत उठाने से मिट्टी समेत उड़ जाएगा, जो कि खाने में स्वाद नहीं लगेगा, इसलिए इसको आधा ऊपर से ही टून देता है। तो देखिए कैसे मेहनत करके ये उठाया जा रहा है और इनको चुनने में काफ़ी दिक्कत का भी सामना करना पड़ता है। देखिए कितना घास भूसा है और यहाँ कुछ कांटा भी है, तो कांटा में चल के देखिए इनको उठा रहा है, जो कि बहुत ही दिक्कत है उठाने में भी। यहाँ देखिए कितना सारा चुन के इकट्ठा करके रखा है। ये छाती है, देखिए इसे mushroom कहते हैं। देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है ये खाने में। देखिए कितना अभी चुन रहा है, एक भैया है सामने। तो देखिए कितना मेहनत करके इनको चुना जाता है एक एक करके। एक देखिए सामने दादी है, वे दादी भी कैसे छाती को चुन रहा है, ये mushroom को काफ़ी मेहनत कर रहा है, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, इसलिए मेहनत कर रहा है ये चुनने में। देखिए कैसे चुन रहा है mushroom को। यहाँ देखिए कितना सारा mushroom चुन करके रखा है। ये लोकल भाषा में हम लोग छाती कहते हैं। देखिए कितना सुंदर दिख रहा है और इनको चुनने में काफ़ी मेहनत करना पड़ता है और एक एक करके टूंगना पड़ता है। तो देखिए कैसे ये चुन करके रखा है। यहाँ भैया है सामने में देखिए, और इनको दोना में करके घर ले जाएगा और सब्जी बनाएगा, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। इनके सामने चिकन भी फेल है। तो देखिए कितना चुन के रखा है और इसे अभी दोना बना रहा है, दोना में करके घर ले जाएगा, जो कि बहुत ही मेहनत करना पड़ता है इनको चुनने में। ये देखिए कितना सारा ये चुन करके रखा है और इसे घर ले जाएगा। अभी ये mushroom है जिसे हम लोग लावा छाती कहते हैं हिंदी में, जो कि बहुत ही मेहनत करके इनको एक एक करके तोड़ना पड़ता है। देखिए कितना सारा तोड़ के रखा है। ये देखिए हम mushroom को कैसे चुन रहे हैं। ये आज हम लोग पहाड़ तरफ आए हैं। ये देखिए कितना mushroom उगा है यहाँ डंगल में। तो हम लोग इसे चुन रहे हैं और देखिए साथ में प्लास्टिक रखे हैं और कितना सारा चुन के रखे हैं और देखिए कितना सारा उगा है।
ये लावा छाती है, इसे हम लोग कभी तोड़ के ले जाते हैं और सब्जी बनाते हैं घर में, जो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। देखिए बहुत सारा ही उगा है यहाँ, देखिए घास के बीच। और
चुन रहा है काफ़ी मेहनत करके। देखिए कितना सारा यहाँ चुन करके रखा है। ये, ये दोना है, देखिए पत्ता का बना हुआ दोना। और ये बच्चा बहुत मेहनत करके <laughs> चुना है। देखिए ये बहुत सारा छाती चुन के रखा है। देखिए लवा छाती है, डिम्मा छाती है, तिलकरो छाती है और बहुत सारा क्या क्या छाती है देखिए। और एक बड़ी मम्मी है अभी चुन रहा है, देखिए बहुत ही मेहनत करके। ये डंगाल है और डंगाल में ये उत्पन्न होकर निकला है। अभी बारिश का समय है और बारिश के दिन में ही ये mushroom ज़्यादातर डंगाल में उठता है। डंगाल या पहाड़ हो, हर जगह उठता है। तो देखिए कैसे इनको चुन रहा है बहुत ही मेहनत करके और बहुत ही दिक्कत का सामना करता है इनको चुन चुनने में। देखिए यहाँ कितना सारा यहाँ लकड़ियाँ हैं और कांटा भी है, तो कांटा को नज़र में रखते हुए ये mushroom को चुना जाता है, जो कि बहुत ही दिक्कत का सामना करना पड़ता है। और देखिए बच्चियाँ भी वहाँ कैसे चुन रहा है और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है ये mushroom का सब्जी खाने में। और इसे बाज़ार में भी बिक्री किया जाता है, जो कि बाज़ार में बहुत ही डिमांड है ये mushroom का। तो देखिए कैसे अभी इकट्ठा कर रहा है चुन करके।
ये देखिए आज हम लोग mushroom चुनने के लिए आए थे डंगाल तरफ। तो देखिए हम लोग कितना सारा mushroom को चुन करके इकट्ठा करके रखे हैं प्लास्टिक में। और भी है देखिए उधर कैसे चुन रहा है mushroom को काफ़ी मेहनत करके। अभी बारिश का समय है और बहुत ही mushroom उठता है जहाँ तहाँ डंगाल में। तो देखिए किस तरह चुना जा रहा है काफ़ी मेहनत करके, और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है mushroom का सब्ज़ी खाने में। तो देखिए किस तरह चुन रहा है मेहनत करके। और हम भी बहुत सारा चुने हैं। देखिए ये प्लास्टिक में भर के रखे हैं, इसे घर ले जाएंगे और सब्जी बना के खाएंगे, जो कि इनके सामने चिकन भी फेल है। तो मैं आप लोगों को सब्जी बना के दिखाऊंगा कि इसका जो सब्जी बनता है कैसे बनता है आ, है और किस तरह स्वाद लगता है खाने में। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा कि इसका सब्ज़ी किस तरह बनाया जाता है। तो देखिए अभी हम लोग चुन ही रहे हैं। तो देखिए किस तरह चुना जा रहा है। बहुत बड़का डंगाल है और सामने एक पहाड़ी भी है, पहाड़ी के नज़दीक डंगाल भी है। तो डंगाल में भी छाती माने mushroom उठता है, हम लोग लोकल भाषा में छाती कहते हैं। तो देखिए सामने सामने पहाड़ी है, पहाड़ी के सामने कुछ डंगाल भी है और डंगाल के नीचे भी mushroom उठता है। तो मैं
ये देखिए mushroom को कैसे चुना जा रहा है काफ़ी मेहनत करके। ये डंगाल में उगकर निकला हुआ है, अभी बारिश का समय है। तो देखिए कैसे चुन रहा है मेहनत करके और इसे ले जाके सब्जी बनाएगा। और इसे चुनने के लिए मेला लगा हुआ है। देखिए बहुत जन चुन रहा है।
और एक एक करके इनको चुनना पड़ता है बहुत ही मेहनत से। ये देखिए किस तरह टूंग करके प्लास्टिक है, प्लास्टिक में रख रहा है और इसे घर ले जाएगा, सब्जी बनाएगा। और इसे चुनने के लिए बहुत ही मेहनत करना पड़ता है, तब जाके सब्जी बनता है घर में। तो और भी है लोग आए हुए हैं, चुन रहे हैं, दिखाऊंगा। ये देखिए किस तरह हाथ में चुन करके रख रहा है ये छाते को।
ये रे पगली लोग परा रे।
ये देखिए हाथों द्वारा कैसे मेहनत करके इनको टूंग टूंग कर रख रहा है। और एक ब्रो है देखिए वो भी चुन रहा है कैसे। ये देखिए हम पहाड़ की ओर चला आए हैं, जहाँ पहाड़ के सामने सामने यहाँ डंगाल है और डंगाल में भी यहाँ mushroom उत्पन्न होकर निकला है। तो देखिए हम लोग अभी चुन रहे हैं, छोटा छोटा है यहाँ पर और बहुत सारा चुने अभी। तो देखिए यहाँ भी है, तो इनको इस तरह करके जड़ समेत नहीं उठाना है, ये इसका ऊपरी भाग तक ही काट के रखना है ये दोना में। यहाँ देखिए इस तरह करके टूंग करके रखना है। ये देखिए टूंग लेना है और जो हम दोना बनाया है ये दोना में रखना है। तो देखिए हम कितना सारा चुन करके एकत्रित किए हैं और एक दोना में रखे हैं। इसे घर ले जाएंगे और सब्जी बनाएंगे। और ये mushroom बहुत ही स्वादिष्ट लगता है mushroom का सब्जी। और ये mushroom का डिमांड बाज़ार में काफ़ी ही है। तो देखिए हम अभी चुन रहे हैं और इसे ले जाके सब्जी बनाएंगे और सब्जी बना के दिखाएंगे कि इसका सब्जी कैसे बनाया जाता है और स्वाद किस तरह लगता है। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि इसका सब्जी किस तरह बनाया जाता है, जो कि बहुत ही अच्छा लगता है। तो अभी हम अभी चुन ही रहे हैं, देखिए कितना सारा चुन के रखे हैं यहाँ। और देख रहे हैं डंगाल में यदि होगा तो इकट्ठा करेंगे चुन के। देखिए यहाँ भी है, तो इसको भी हम चुन लेते हैं। देखिए यहाँ भी है कुछ mushroom, तो इसको हम देखिए किस तरह टून रहे हैं और टून टून के इसको रख रहे हैं दोनों में। ये देखिए और भी है, ये देखिए यहाँ भी है। ये ज़्यादातर बारिश के दिन में ही mushroom उगता है। तो देखिए यहाँ भी उगा है, हम यहाँ का भी टून लेना है इस तरह, इस तरह करके। और ये डंगाल में ही पाया जाता है देखिए। और बारिश के समय जहाँ तहाँ इनका उठता है mushroom. तो देखिए कैसे उठा है और ये दोनों में रख देंगे। देखिए कितना सारा हम टून करके रखे हैं, चुन करके, और भी चुन ही रहे हैं अभी। इधर भी है, जिधर मन तिधर अभी उठा है, अभी बारिश हो रहा है। और ये mushroom ज़्यादातर बारिश के समय ही ही पाया जाता है। तो देखिए हम लोग बहुत सारा चुन लिए हैं, देखिए कितना सारा चुने हैं। और इसे मैं घर ले जाऊंगा अभी और सब्जी बनाऊंगा। ये देखिए एक गड्ढा है और गड्ढा में ही देखिए ये mushroom आ चुका है, ये अंकुरित होकर निकल चुका है और कितना सुंदर दिख रहा है। ये देखिए चारों तरफ चारों पसाड़ी ये निकल चुका है। नीचे तरफ एक बिल है और बिल के नज़दीक भी देखिए mushroom निकल चुका है और उसके आजू बाजू में भी देखिए ऊपर में भी mushroom है। ये कितना सुंदर लग रहा है और इसे अभी चुनने वाले हैं। देखिए कितना सुंदर लग रहा है और कितना बड़का बड़का है ये mushroom. ये ये दूर से कितना सुंदर लग रहा है देखने में। और यहाँ चुन रहा है, यहाँ भी है एक आल है और आल के पास उठा है। तो देखिए कैसे इनको उठाया जा रहा है एक एक करके टूंग टूंग कर। और ये देखिए ये दादी कितना सारा चुन करके एक प्लास्टिक में रखा है और इसे घर ले जाएगा। देखिए कितना सारा चुना हुआ है और साथ में छाता लाया है। बारिश का समय है और छाता नहीं लाने से आप भी जा सकते हैं, इसलिए देखिए छाता लाया है साथ में, क्यों ताकि भींजे ना शरीर शरीर खराब हो सकता है छाती चुनने की वजह से। तो साथ में छाता लाना बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए और
आप देख रहे हैं ये mushroom है, इसे लोकल भाषा में हम लोग छाती कहते हैं। ये mushroom का नाम लावा छाती है और ये देखिए कितना छोटा छोटा होता है लावा छाती। और ये इनका कलर देखिए सफ़ेद सफ़ेद होता है और ये छाता का जैसे डिज़ाइन होता है, जिस प्रकार जो छाता होता है ना, जो हम लोग बारिश में बचने के लिए घर में रखते हैं, उसी प्रकार ये देखिए mushroom है जो छाता का जैसा दिख रहा है। और ये बहुत छोटा छोटा दाना में है अभी, इनको हम अभी चुने हैं। और ये ज़्यादातर बारिश के दिन ही ये डंगाल में उत्पन्न होकर नि, निकलता है, जहाँ तहाँ ये उत्पन्न होकर निकलता है। तो इनको आज हम लोग चुनने के लिए आए थे। तो देखिए बहुत सारा चुने हैं और इसे ले जाके हम लोग सब्जी बनाएंगे, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। इनके सामने चिकन भी फेल है। तो देखिए कितना सारा तोड़ तोड़े हैं हम लोग ये mushroom को और अभी घर ले जा रहे हैं और इसे सब्जी बनाएंगे और सब्जी बना के दिखाएंगे कि इसका स्वाद किस तरह लगता है और खाने में कैसे इंटरेस्ट लगता है। तो मेरे वीडियोस में बने रहें और देखिएगा नेक्स्ट वीडियो में। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊँ।
तो हमने दिखाया कि mushroom को किस तरह चुना जाता है। तो मेरा वीडियो किस तरह लगा, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं इस तरह का वीडियो आप सबों को दिखा सकूं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए thank you, bye bye.